नमस्कार, SPN9news में आपका स्वागत है। भारतीय जनता पार्टी ने तीन राज्यों को बहुमत के साथ जीतने के बाद मंत्रिमंडल विस्तार कर दिया और मंत्रालयों को बांट भी दिया। बीते दिन किसको कौन सा विभाग दिया जाएगा, किसको कौन सा मंत्रालय की जिम्मेदारियां सौंपी जाएगी, इसका फैसला भी भारतीय जनता पार्टी की तरफ से CM Bhajanlal Sharma ने कर दिया। जिस दौरान कई बड़े-बड़े पद यहां पर उप मुख्यमंत्री को, मुख्यमंत्री को और तमाम मंत्रियों को यहां पर सौंपे गए। दरअसल राज्य में कैबिनेट विस्तार के बाद अब मंत्रियों के विभागों का भी बंटवारा कर दिया गया है। राज्यपाल के अनुमोदन के बाद शासन सचिवालय की ओर से लिस्ट जारी की गई। मुख्यमंत्री Bhajanlal Sharma ने अपने पास गृह विभाग, आबकारी विभाग और भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो समेत आठ विभाग रखे हैं। CM के बाद सबसे ज्यादा विभाग डिप्टी CM diya kumari को सौंप दिए गए हैं। diya kumari को वित्त विभाग, पर्यटन विभाग, महिला एवं बाल विकास समेत छह मंत्रालय सौंपे गए हैं। Rajasthan में बारह कैबिनेट और दस राज्य मंत्री बनाए गए हैं। इनमें से स्वतंत्र प्रभाव से पांच राज्य मंत्री हैं। अब ऐसे में diya kumari जो नाराज नजर आ रही थी, एक बड़ी लड़ाई लड़ रही थी कि आखिरकार उन्हें कौन सा पद दिया जाएगा, आखिरकार कौन सा विभाग दिया जाएगा। अब छह विभागों की जिम्मेदारियां वो संभालती हुई नजर आएंगी और इसी के साथ साथ बड़ा विभाग वित्त विभाग उन्हें सौंपा गया है। तो अब आपको बता दें कि diya kumari का भी बड़ा बयान यहाँ पर सामने आया है। diya kumari बेहद खुश नजर आ रही हैं और diya kumari ने मीडिया से बातचीत करते हुए ये कहा है कि भारतीय जनता पार्टी की राह पर चलती हुई वो नजर आएंगी, भारतीय जनता पार्टी के मार्गदर्शन पर चलेंगी, भारतीय जनता पार्टी की नीतियों का पालन करेगी और जनता के हित के लिए वो काम करती हुई नजर आएंगी। Rajasthan में उप मुख्यमंत्री के तौर पर भारतीय जनता पार्टी ने अगर उन पर भरोसा जताया है तो उस भरोसे को वो कायम रखेंगी और Rajasthan की जनता के लिए ऐसे ही काम करती रहेंगी बिना किसी शंका के और बिना किसी मांग के। अब diya kumari तो ये कहती हुई नजर आ रही है। अब देखना होगा कि क्या diya kumari को जो पद मिले हैं उन पदों के खिलाफ क्या विभागों को जिस तरीके से बांटे गए हैं और diya kumari को जो विभाग दिए गए हैं, क्या उसके खिलाफ कोई उतरता हुआ नजर आएगा या माहौल अब Rajasthan में शांत हो जाएगा।